अब हम बात करते हैं मिठाई के जो मिठाई है इसमें ना ही मैंने किसी भी प्रकार का शुगर ना ही मैंने किसी भी प्रकार का ओयल एड किया आप इसको अपने डाइट में मौडरेट एमांट में वन से नवाइल एजली आड़ कर सकते हैं लेट्स मेक दी शुगर फ्री, ओइल फ्री, होमेड एनर्जी बार और सिंगल एनर्जी बार में हमें 111.9 कलरीस मिलती हैं और इससे बनाना भी बहुत आसान है इसे बनाने के लिए स्टील के पैन में मैंने काजू, बादाम, पंकेन सीड, पॉपी सीड और साथ में तिलाट किया है और इसे हमें स्लो फ्लेम में अच्छे से रोस्ट कर लेना है सेम पैन में मैंने शेंग डाना या ग्राउड नट्स और साथ में रोल्ड ओट्स लिया है और इसे भी हमें अच्छे से रोस्ट करना है पानी आड करके 30 मिनिट के लिए साइड में रख दिया था और इस तरह के से पेस्ट बना लिया है स्टील के पैन में बिना तेल एड़ किये अभी हमें इस डेट के पेस्ट को एड़ करना है और 5 से लेके 6 मिनट तक कुख करना है इसके बाद इसमें हम एड़ करेंगे जो नट्स हमने फ्रोस्ट करके रखे ते वो एड़ करना है साथ में ओट्स और ग्राउंड नट्स का में रखना है चार घंटे के बाद देखेंगे तो यह प्रॉपर सेट हो गया अब हमें इसे अपनी च्छा के अनुसा शेप्स में कट कर लेना है सो मैंने यहां पे इसे 16 पीसस में कट कर लिये हैं सिंगल पीस होम में डैनारजी बार में हमें नियादली 11.9 कल्डीस मिनती है और हर तीन महिने में अपना ब्लड शुगर टेस्ट भी जरूँ कराना जब ब्लड टेस्ट कराने के लिए आप रेड गलिफ ल्याब को रिफर कर सकते हैं रेड गलिफ लैब ये ना के बल्लड शुगर टेस्ट इसके साथ में ये 3600 प्लस रूटीन एं स्पेशलाइस तेस् प्रेस्टिग लाब बाई डॉक्टर्स साथ में मुझे ब्रेट के फ्लैब की सबसे चछी बार किये लगी कि ब्लड टेस्ट कराने के लिए हमें लाब जाने की ज़रुवरत नहीं यह हों ब्लड कलेक्शिन सर्फिस भी प्रोवाइड रहती है यह घर पर हमादें ब्लड सांप को लिया जाता है और ओन टाइम हमें रिप्रोट्स में जाता है